जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम तक्षक कालसर्प योग के बारे में चर्चा करेंगे। केतु लगन में और राहु सप्तम स्थान में हो तथा इसके बीच सारे ग्रह आ जाएं तो तक्षक नामक कालसर्प योग बनता है। कालसर्प योग की शास्त्रीय परिभाषा में इसे प्रकार का अनुदित योग परिमाणित नहीं है, लेकिन व्यवहार में इस प्रकार के योग का भी संबंधित जातकों पर अशुभ प्रभाव देखना मिलता है। क्षत नामक कालसर्प योग से पीड़ित जातकों को पैतृक संपत्ति का सुख नहीं मिल पाता, तो उसे पैतृक संपत्ति मिलती ही नहीं है और मिलती है तो वह उसे किसी अन्य को दान दे देता है अथवा बर्बाद कर देता है। ऐसे जातक प्रेम प्रसंग में भी असफल होते हैं, गुप्त प्रसंगों में भी उन्हें धोखा खाना पड़ता है। वैवाहिक जीवन सामान्य रहते हुए भी कभी-कभी संबंध इतना तनावपूर्ण हो जाता है कि अलगाव की नौबत आ जाती है। उपाय के तौर पर कालसर्प दोष निवारण यंत्र घर में स्थापित करें तथा नियमित उसका पूजन करें। सवा महीने जौ के दाने पक्षियों को खिलाएं। और अधिक जानकारी पाने के लिए या अपनी कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण करवाने के लिए आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्त।